तो नमस्कार गाइस, इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि marks versus percentile for Maharashtra CET 2023 के रिलेटेड। तो जो डिस्कशन हुए top educators in Maharashtra with analysis और बहुत से जो डेटा है फ्रॉम the last years, उनको सभी को मिलाने के बाद जो एनालिसिस हुआ है उनके बारे में मैं आज आपके साथ इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाला हूँ। तो चलिए मूव ऑन करते हैं कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर। आप देख सकते हैं कि कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर मैंने लिखा है MHTCET 2023। अभी जो है फर्स्ट थिंग मार्क्स देखते हैं कि मार्क्स क्या-क्या जो रेंज है मार्क्स की, एक तो है 40, दूसरा है 40 टू 80 और बाद में है 90 प्लस। जो 90 या मार्क्स है 40 टू 80 मार्क्स है और 40 बिलो है, तो इनके रिलेटेड मैं सबसे पहले बता देना तो चाहता हूँ कि जिन जिन के मार्क्स 40 से बिलो है उनका जो परसेंटाइल स्कोर आने वाला है वो बहुत ही फ्लक्चुएट होगा और उनकी जो कॉलेज लगने की शक्यता है वो कम होगी। ऐसा नहीं कि उनको कॉलेज नहीं मिलेगा, उनको भी कॉलेज मिलेगा, पर उनका जो परसेंटाइल स्कोर है वो बहुत ही फ्लक्चुएट करेगा। किन किन का 8 परसेंटाइल आ सकता है, किसी का 2 परसेंटाइल आ सकता है, किसी का 23 परसेंटाइल आ सकता है। डिपेंडिंग, डिपेंड बहुत करेगा, वो बहुत फ्लक्चुएट करेगा। तो इनके बारे में अभी बात नहीं करते, अभी बात करते हैं जो मिडल रेंज है 40 टू 80 मार्क्स की। जिन जिन के मार्क्स 40 या 40 से 80 तक है उनको एक फार्मूला मैं आपको बताना चाहता हूँ कि फार्मूला इस ऐसा है कि आपके जो भी मार्क्स हो गए उसके अंदर आपको ऐड करना है 5.7 परसेंटाइल, जिसका मतलब है अगर आपके मार्क्स है 45 तो आपको इसमें ऐड करना है 5.7, that is 50.7 percentile. आप इस तरह से मान सकते हो कि आपका जो स्कोर आने वाला है 5.7 परसेंटाइल आपको उन आपके मार्क्स के अंदर ऐड करने, अगर आपके मार्क्स 40 टू 80 के बीच में है तो। अगर आपके मार्क्स 80 है तो उसमें 5.7 ऐड कीजिए और आएंगे 85.7। लास्ट ईयर एक स्टूडेंट की जो मार्क्स थे वो 88 परसेंटाइल आया था और उनका मार्क्स भी 88 था। मतलब कि आप देख सकते हो कि आपका जो मार्क्स वर्सेस परसेंटाइल सेम भी हो सकता है depending upon the shift. Shift hard है, इजी है, उसी के साथ साथ बहुत से फ्लक्चुएशन, उसी के साथ बहुत सा जो डेटा है स्टूडेंट नंबर ऑफ कैंडिडेट जो एग्ज़ाम दे रहे हैं उसकी वजह से जो है चेंजेस होते रहते हैं। अभी बात करते हैं जिन स्टूडेंट के मार्क्स 90 मार्क्स या उनके ऊपर है तो उनका सोच और उनका जो परसेंटाइल होगा वो आएगा 90 प्लस परसेंटाइल उनका स्कोर करेगा। और 90 प्लस परसेंटाइल स्कोर करने के बाद आपको बहुत ही अच्छे कॉलेज में जो है अच्छी ब्रांच मिल जाएंगी आपको। इलेक्ट्रिकल, IT ये भी आपको ब्रांच मिल सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन the reservation. अगर आप ओपन कैटेगरी से अप्लाई करते हो तो 90 परसेंटाइल के साथ आपको अच्छे कॉलेज में गवर्नमेंट विथ ऑटोनोमस कॉलेज के अंदर आपको जो है अच्छी ब्रांच मिल जाएगी। तो यही था जो मार्क्स वर्सेस परसेंटाइल का जो पूरा analysis depending upon the marks 40 या फिर 40 टू 80 एंड 90 प्लस। और जो 90 प्लस होने वाले हैं उनका जो आ, बोल सकते हैं 99 परसेंटाइल अगर आपको चाहिए, मतलब सी ओ ई पी के लिए या फिर टॉप इंजीनियरिंग कॉलेज के लिए, तो उनके लिए आपका जो स्कोर है वो 150 के अराउंड होना चाहिए। 150 के अराउंड होगा तो आपको 99 परसेंटाइल इस बार आ सकता है, क्योंकि इस बार जो लेवल थी क्वेश्चंस की वो थोड़ी हार्ड थी, तो आपको आ, जो है 99 परसेंटाइल आप स्कोर कर पाओगे अराउंड 150 के अक्रॉस। तो यही था आज की इस वीडियो के अंदर। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो है पूरा हाँ डिस्ट्रीब्यूशन जो मार्क्स वर्सेस परसेंटाइल का है, डिपेंडिंग अपॉन the discussion, बहुत से डिस्कशन हुए, बहुत से स्टूडेंट के साथ इंटरेक्शन हुए, उसके बाद ये वाला जो डेटा है आपके सामने मैं ला रहा हूँ। तो इसी के साथ आप बहुत से वीडियो देखो और उसके अलावा कॉलेज देखो कि किन कॉलेज में आपको एडमिशन लेना है, और इंजीनियरिंग कर रहे होंगे तो आपको पता होना चाहिए कि कौन से ब्रांच में आपको एडमिशन लेना है। इन सभी के रिलेटेड अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है, डाउट्स है, तो आप कमेंट्स बॉक्स में लिखो और मैं ट्राई करूँगा और पूरी टीम ही ट्राई करेंगी कि आपके ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन के एक एक्यूरेट जो आंसर से आपकी तरफ दे पाए। तो wish you all the best for your future. Thank you.